नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। इस वीडियो को सुनने से पहले और देखने से पहले मैं आप सभी मेरे छोटे भाई बहन जितने भी हैं जो कि एग्जाम दिए हैं उन सबसे हाथ जोड़कर ही विनती करूंगा कि किसी को अपशब्द ना बोलेंगे, चाहे वो सरकार हो चाहे वो आयोग हो। ये पहला रिक्वेस्ट है आप लोगों से। देखिए, क्योंकि अगर अपशब्द और यहाँ पे फालतू चीज़ें अगर आप करेंगे तो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि शांतिपूर्ण ही इस आंदोलन को यहाँ पे सबमिट करना है। अब देखिए, मैं उन सभी माता-पिता से भी हाथ जोड़कर विनती करता हूं जिनके बच्चे यहाँ पर इस बार 8415 पदों के लिए बहाली की प्रक्रिया में शामिल हैं। वैसे तो बहुत कम लोग होंगे क्योंकि सिपाही बनने वाले जो छात्र हैं उनके माता-पिता ज़्यादातर Twitter तो नहीं चलाते होंगे, लेकिन जो भी लोग हैं उनके परिजन हैं, जो भी जानकार हैं, चाहे वो भाई हैं उनके, चाहे उनके आ, आ, कोई भी रिलेटिव है, उन लोगों से भी हाथ जोड़कर विनती है कि अगर आप ये के पास ये वीडियो जा रहा है तो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करें अपने उन छात्रों को जो कि इसकी लड़ाई में शामिल होने जा रहे हैं। आठ अक्टूबर आठ अक्टूबर सुबह 10 से लेकर शाम के 5 बजे तक आपको एक ट्वीट करना है। ये ट्वीट मैं आपको पहले बता देना चाहता हूं, उसके बाद बहाली की प्रक्रियाओं पे चलूंगा। जी हाँ, ये ट्वीट है hashtag Bihar police result दो। ये ट्वीट आपको सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक लगातार कंटिन्यूटी में कर यहाँ पे यहाँ पे ट्वीट करते रहना है। मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और उसी ट्वीट पे जाके भी आप ट्वीट कर सकते हैं या फिर अपने Twitter हैंडल पे भी जाके ट्वीट करिए इस चीज़ को। दूसरी चीज़, और यहाँ पे तीसरा पॉइंट ये है कि मेरे उन जितने भी भाई बंधु हैं जो कि यूट्यूब है उनका और यूट्यूब चैनल है, चाहे वो छोटा यूट्यूब चैनल हो या बड़ा यूट्यूब चैनल हो, it doesn't matter. YouTube अगर देखता है कि कोई चीज़ें ट्रेंड में जा रही है तो उस चीज़ को भी आगे लेकर जाता है। आपका चैनल भी ग्रो हो सकता है अगर आप सपोर्ट में आते हैं तो। तो आप लोगों से प्लीज़ हाथ जोड़कर विनती है कि आप लोग साथ आइए और हाथ से हाथ मिला के उन छात्रों के भविष्य के बारे में कुछ विचार किया जाए। यही नहीं, उन सभी मेरे भाई बंधुओं जो कि यहाँ पर हर एक टेलीग्राम के क्यूज़ करा रहे हैं, टेलीग्राम पे क्यूजेस दे रहे हैं, उनको भी मैं आगे आकर रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ सपोर्ट करें ताकि ये जो छात्र हैं इनको यहाँ पर इंसाफ मिल सके, इनका रिजल्ट मिल सके। अब बहाली की प्रक्रिया पे चलते हैं। बहाली की प्रक्रिया में दोस्तों रिजल्ट के बारे में चर्चा हो रही है। 8415 पदों की सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों। एडवर्टाइजमेंट संख्या 5 2020 की है। यही नहीं, मैं और भी एडवर्टाइजमेंट संख्याओं की बात करूंगा आप लोगों से, तो आप लोग प्लीज वीडियो को अंत तक देखिएगा यहां से। तो ये 8415 पदों की जो बहाली है वो नवंबर महीने में निकाली गई।
और आप सभी को बता दें कि नवंबर 2020 को यह बहाली की प्रक्रिया निकाली गई और दो पालियों में 14 मार्च और 21 मार्च को इसका एग्जाम लिया गया। क्योंकि ये जो वैकेंसी थी इसके पेपर को लेकर भी काफ़ी चर्चा में रही है वैकेंसी कि काफ़ी आउट ऑफ जो है कठिन मतलब सिलेबस के तहत यहाँ पे इसको एग्ज़ाम लिया गया। ऐसा लग ही नहीं रहा था छात्रों को कि ये ट्वेल्थ बेसिस का एग्ज़ाम है यहाँ पे उनका हो रहा है। फिर भी उन छात्रों ने यहाँ एग्ज़ाम दिया। बहुत सारे छात्र कट ऑफ के बारे में भी पूछ रहे थे, मैंने कट ऑफ का भी वीडियो उनके लिए बनाया, लेकिन आ, मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पे कि उस कट ऑफ का कोई फ़ायदा हो पाया, क्योंकि देखिए अगर रिजल्ट जल्दी निकाल दिया जाता, जैसे कि पिछली बार हुआ था ग्यारह हज़ार वैकेंसी जो निकाली गई थी, उस वैकेंसी में लेकर अगर देखा जाए तो फटाफट यहाँ पे रिजल्ट दे दिया गया उनका और उनकी जो उनको ट्रेनिंग भी करवा दिया गया है, तो अब वो तैयार हैं वहाँ पे ज्वाइनिंग के लिए। लेकिन इस बहाली की प्रक्रिया में विलंबता हो रही है। कहा जा रहा है कि यहाँ पे बहुत सारे जो कि स्रोत बनाते बताते हैं यहाँ पर कि इनका जो कॉपी चेक हुआ है उसको रीचेक किया जा रहा है। तो ऐसा क्या आखिर कॉपी में है भाई कि पाँच लाख या छः लाख जो अभ्यर्थी पार्टिसिपेट किए हैं या दस लाख भी पार्टिसिपेट किए हैं, उनका कॉपी चेक करने में आपको साल लग गया। क्या आपके पास ऐसी व्यवस्था नहीं है? और जबकि ऐसा नहीं है कि यहाँ पर हमारा आयोग जो है बहुत ही छोटा है, नहीं, सीएसबीसी एक ऐसा आयोग है इंडिया लेवल पे इसका नाम आ रहा है। मतलब इसकी अगर आप वेब पेज पे जाएंगे तो वेब पेज पे विजिट करने का अगर संख्या देखेंगे ना तो इतना बड़ा वेबसाइट है कि हैंग भी नहीं करता है भाई, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन आयोग आखिर ऐसा क्या कर रहा है कि इससे एक साल में इन छात्रों की कॉपी नहीं चेक हो रही है। आपको ओएमआर सीट चेक करना है, ऐसा भी है नहीं कि हाथ से कॉपी और कलम लेकर चेक करना है। आप मशीन में डालेंगे, ओएमआर आपका चेक करके निकाल दिया जाएगा। एक बार आपको आंसर सेट करके डालना होता है कंप्यूटर में, फिर ओएमआर से आपका रिजल्ट आ जाता है। तो ये दो पालियों में जो एग्जाम हुआ है, क्या इतना ये दयनीय है कि स्थिति ऐसी बन गई है कि इसका रिजल्ट आने में समय लग रहा है? आप दो बार से इस रिजल्ट को लेकर जी एक ही बात कर रहे हैं कि कॉपी चेक हो गई है, फिर से रीचेक हो रहा है। दूसरी बात यहाँ पे हो रही है कि इस बहाली की प्रक्रिया को रद्द भी किया जा सकता है, ये बहुत बार सुनने को आया है, लेकिन ऐसा शायद ना हो, चूंकि ये बड़े पैमाने पे एग्जाम हुआ है और इतने छात्र जो है एग्जाम दिए हैं, तो इसका रिजल्ट आना चाहिए अब तो। अब देखिए यहाँ पे जो भी छात्र एग्जाम दिए हैं उनमें 8,415 पदों में 5 गुना छात्रों को यहाँ पे कॉल किया जाएगा, यानी कि लगभग बयालीस हजार पचहत्तर अभ्यर्थी को यहाँ पे कॉल करके बुलाया जाएगा। लेकिन ये फिजिकल की तैयारी में जो छात्र लगे हुए हैं, क्या उनका मनोबल टूटेगा? तो सबसे बड़ा सवाल यहाँ पैदा होता है कि क्या अगर यहाँ पे आपकी कॉपियाँ चेक हो रही हैं, उसके पीछे कारण क्या है? आप हमें एक ऑफिशियली यहाँ पर आकर अपने वेबसाइट से आकर एक नोटिस दे दीजिए कि इस कारण से हमारा जो है विलंबता हो रहा है। चलिए, आप ये भी नहीं कर सकते हैं कि हमें बताने जाने कारण नहीं बताना चाहते हैं सीएसबीसी, तो हमें इतना बस पता होना चाहिए कि हमारा रिजल्ट कब आ रहा है, ताकि उसके बिहाफ पे आप अगली परीक्षाओं के बारे में भी सोचें।
और यही नहीं, मैं आपको और भी अपडेट दिखलाना चाहता हूँ यहाँ से। देखिए, ये सीएसबीसी को मैंने हाई इसलिए लिखा है, हाई हाई कि मतलब यहाँ पर तौबा मचा हुआ है। अगर इसके एग्जामिनेशंस को देखिएगा तो मैं आपको पूरा डिस्क्राइब करता हूँ। देखिए, पहला वैकेंसी का तो चर्चा हम लोग कर ही रहे हैं, जो कि पाँच दो हज़ार इक्कीस का ये अपडेट है। और इस अपडेट में दोस्तों देख सकते हैं, bihar police कांस्टेबल का 8415 पद का रिजल्ट रुका हुआ है अभी तक। वहीं पर अगर हम बात कर ले दोस्तों, एक 2020 का जो कि स्वाभिमान बटालियन का वैकेंसी निकाला गया था, ये उन छात्राओं के लिए जो कि अनुसूचित जाति जनजाति से आती हैं, उनका वैकेंसी था चार सौ चौवन पद का। इनका देखिए मैं आपको बता दूं कि फिजिकल ले लिया गया है, अब इसका कुछ अपडेट नहीं दिया जा रहा है, मतलब कि रिजल्ट देकर इसका फिजिकल का भी और अपडेट नहीं दिया जा रहा है कि कब ज्वाइनिंग करवाएंगे। उसके बाद वैकेंसी संख्या दो दो हज़ार बीस को लेकर हम बात करें तो गृह रक्षक होम गार्ड का वैकेंसी पाँच सौ इक्यावन पद का निकाला गया, पाँच सौ इक्यावन पद ही है। अब सोचिए कितने छात्र आवेदन किए होंगे, मुश्किल से दस हज़ार बीस हज़ार। तो इन इन छात्रों का भी आप लोग यहाँ पे जो है रिटर्न एग्जाम लेकर जो है आप लोगों ने अभी तक फिजिकल का रिजल्ट कुछ दिया नहीं, फिजिकल के बारे में कुछ अपडेट किया नहीं है। चार दो हज़ार बीस विज्ञापन संख्या वनपाल को लेकर इसकी भी बहाली की प्रक्रिया अभी तक रुकी हुई है, जो कि दो सौ छत्तीस पद है मात्र यहाँ पे। आप सोच रहे हैं कि आयोग क्या कर रही है, इन सभी बहाली की प्रक्रियाओं को एक साथ ले सकती थी इसी बहाली में, बहाली की संख्या को बढ़ाकर, समझ गए। लेकिन ये क्या कर रही है, अलग-अलग माध्यम से ये एग्जाम ले रही है यहाँ पे, और अलग-अलग पार्ट बाई पार्ट करके इनका 200, 400, 500, क्यों? क्योंकि हर एग्जाम के फॉर्म भरने के लिए आयोग के पास पैसा पहुंचे, क्योंकि हर एक एग्जाम को हर एक छात्र आवेदन करेगा, और हर एक छात्र जब बार-बार आवेदन करेगा तो सोचिए कि अगर पांच वैकेंसी यहाँ पे मैं सीएसबीसी का बता रहा हूँ, तो हर एक वैकेंसी का आप लोग अगर पाँच सौ रुपया देते हैं या चार सौ देते हैं, तो इसके बदले में सरकार के पास कितना रेवेन्यू जा रहा है। फिर भी सरकार नहीं सोच रही है। तो सरकार से जवाब मांगना है तो आपको ट्वीट तो करना पड़ेगा, ये ट्वीट आपको करना पड़ेगा। मैं बताऊंगा कि कैसे और कब करना है ट्वीट, आपको वीडियो में बस अंत तक बने रहिएगा। आखिरी वैकेंसी एक और है दोस्तों, वन रक्षक का। यह दोस्तों ये सीएसबीसी की तरफ से ही चार सौ चौरासी पद का निकाला गया है, इसका भी रिटर्न ले लिया गया है, फिजिकल का कभी तक कोई अपडेट नहीं दिया गया है। और यहाँ पर तो 8415 पद का हम लोग जो बात करें कि रिजल्ट देने के लिए, तो प्लीज रिजल्ट दीजिए सीएसबीसी या फिर बिहार सरकार। अगर आप सुन रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से तो आप, आप लोगों से हाथ जोड़कर ही विनती कर रहे हैं हम लोग, ये आंदोलन है सिर्फ उसके लिए कि जो छात्र एग्जाम देकर साल दर साल बैठा रहेगा तो अगले साल का वैकेंसी उसका निकल जाएगा। किसी का आखिरी उम्र होगा और वो आखिरी उम्र में अगर दो बार एग्जाम देना चाहता है, उसको एक ही बार एग्जाम देने को मौका मिलेगा। तो आप उनका समय भी मार रहे हैं, साथ ही साथ उनका समय के साथ साथ पैसा भी जा रहा है। एक एग्जाम के बदले आप पांच-पांच एग्जाम का वैकेंसी निकाल देते हैं और इस सबका पैसा ले लेते हैं। तो आप चाहते क्या है ये बताइए, यहाँ पे अपडेट दीजिए आप लोग, आगे सामने आकर बताइए कि कब तक इनकी बहाली की प्रक्रिया खत्म होगी, कब तक इनकी ज्वाइनिंग होगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने का ये मेरा थोड़ा सा यहाँ पे तात्पर्य एक और मैं दिखलाना चाहूँगा आपको। ये सी एस बी सी का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे अभी 15 जुलाई के बाद ना कोई अपडेट नहीं दिया गया है। वहीं आप अगर फायरमैन की वैकेंसी की बात कर लें, फायरमैन का भी वैकेंसी निकाला गया था 2380 पदों का। अभी तक उसका भी एग्जाम डेट 6 जून को डिक्लेयर किया गया था कि ये एग्जाम लिया जाएगा, उसका भी एक्सटेंड कर दिया गया। बोला गया कि यहाँ पे पंचायत का चुनाव है, तो आपके लिए छात्रों का भविष्य इंपॉर्टेंस नहीं है। आप 19 लाख की बातें सिर्फ करते रह गए और यहाँ पे वैकेंसी को रोककर अपना चुनाव प्रयास जो है ये करवाएं। आप चुनाव, आपको इंपॉर्टेंस दिया आपने चुनाव को, तो इसमें किसकी गलती है? अभी हो सकता है कि दिसंबर आते आते कोविड का दूसरा या तीसरा लहर फिर से दौड़ा है, तो इनकी बहाली की प्रक्रिया तो फिर रुक गई, फिर से हाथ से नौकरी गई, फिर ये बैठे रहेंगे घर में, कुछ भी हो सकता है ना। तो आप अगर यहाँ पे तीसरी लहर का इंतजार करवाना चाह रहे हैं और इलेक्शन करवा रहे हैं, तो ये शायद मुझे लगता है कि यह आपका बहुत ही अच्छा सरकार यहाँ पे चल रहा है। आप कोई काम ढंग से अगर कर रहे हैं तो रोजगार के ऊपर चर्चा कीजिए सबसे पहले। अगर रोजगार होगा तभी तो रेवेन्यू बढ़ेगा किसी भी स्टेट का, लेकिन रोजगार ही नहीं है यहाँ पर, नौकरी नहीं है यहाँ पे, क्या आगे बढ़ेगा? खैर ये मैं पॉलिटिकल बातें तो मैं यहाँ पे करने आया नहीं हूँ, मैं सिर्फ बातें करूंगा सी एस बी सी के ऊपर आज। अब देखिए हमारा एक चौथा स्तंभ कहलाता है न्यूज़ मीडिया। न्यूज़ मीडिया जो है, अब देखिए यहाँ पे मैं इनको क्यों पकड़ रहा हूँ, कारण है इसके पीछे। ये कुछ भी अपडेट होता है तो भाई इन लोगों के माध्यम से ही हम लोग भी आपको सारी चीज़ें अपडेट करते हैं, क्योंकि न्यूज़ मीडिया के माध्यम से हम लोग को भी पता चलता है कुछ चीज़ें, तो हम लोग आप तक अपडेट करते हैं अपने चैनल्स के माध्यम से। जितने भी यूट्यूब पे चैनल हैं जो कि bihar police, बिहार दरोगा, बिहार बीपीएससी की तैयारी करवा रहे हैं या फिर इसके लिए अपडेट देते हैं, वो सभी के सभी हमारा ये स्तंभ है, चौथा स्तंभ है न्यूज़ मीडिया। ये क्या कर रही है, ये सिर्फ जो न्यूज़ पुराना रहता है उसको उठा उठा के छाप के पुराना ही न्यूज़ यहाँ पे अपडेट कर दे रही है। किसके बारे में? bihar police 8415 पद के बारे में, क्योंकि इनके पास भी अभी तक कोई अपडेट नहीं आया। अब यहाँ पर कल एक अपडेट आया कि 10 अक्टूबर तक रिजल्ट आ सकता है आपका bihar police का 8415 पद का। इससे पहले 30 सितंबर का एक डेट चल रहा था जो कि वायरल भी हो रहा था बहुत ज़्यादा कि 30 सितंबर तक आपका डेट दे दिया जाएगा। उससे भी पहले जुलाई में इसका डेट आ रहा था कि डेट दे दिया जाएगा। तो न्यूज़ मीडिया भाई अगर ऐसे न्यूज़ छापेगी तो इनका तो भाई चलेगा ना काम, तो इनका काम चल रहा था। लेकिन हम लोगों को तो अपना काम नहीं चलाना है ना कि बार बार एक ही न्यूज़ छाप दें, एक ही कट ऑफ बता दें, एक ही वीडियो बना दें कि उससे हमारा काम चलता रहे। नहीं, हम लोग चाहते हैं यहाँ पे कि आप लोग का रिजल्ट आ जाए, ताकि आप लोगों का रिजल्ट जब होगा तो यहाँ पे वो छात्र सेलेक्ट होकर आगे बढ़ेगा और दूसरों को मौका मिलेगा।
क्योंकि हर साल यहाँ पे लोग ग्रेजुएट हो रहे हैं और हर साल जो छात्र हैं वो ट्वेल्थ पास कर रहे हैं, तो उनको नौकरी चाहिए भाई। अगर रोजगार नहीं रहेगा आपके आने वाले समय में तो बेरोजगारी इस कदर बढ़ रही है कि लोग नौकरी तो छूट ही चुकी है लोगों की, अब यहाँ पे चोरी चमारी का भी स्थिति बढ़ता जा रहा है। आप लोग रोज़ आए दिन न्यूज़पेपर में पढ़ ही रहे होंगे, है ना, गोलीबारी, है ना, चोरी चमारी, यही बढ़ रहा है। तो ये 19 लाख में क्या शामिल किया गया था? 19 लाख रोजगार में क्या नीतीश कुमार ने या फिर नीतीश कुमार की सरकार ने इसको शामिल किया था? ये जवाब चाहते हैं हम लोग सरकार से। और यहाँ पे आपको देखिए लड़ना पड़ेगा ये ट्वीट करके। जी हाँ, आपको एक साथ आना होगा ट्वीट करने के लिए। मैं आप लोगों से विनती कर रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे जो भी अभी न्यूज़ मीडिया का अपडेट आ रहा है ना, उस पर भरोसा नहीं है, क्योंकि कभी कट ऑफ बता दे रहा है कि 80 जाएगा, कभी कोई न्यूज़ वाला जो चैनल है, न्यूज़ चैनल है, वो बता दे रहा है कि इसका कट ऑफ 55 तक ही रहेगा। कितना जाएगा कट ऑफ, क्या रहेगा कट ऑफ, ये तो आयोग डिसाइड करेगा ना, और आयोग देगा उसके ऊपर डिसाइड करके। अब देखिए रिजल्ट भी आ जाएगा ना सामने आपके, तो उसके ऊपर भी बहुत बड़ा आंदोलन होगा, और आंदोलन तब होगा जब रिजल्ट आएगा। यहाँ पे बहुत जो छात्र जिनका सिलेक्शन हो जाएगा वो तो वहाँ से हट जाएंगे भाई, पीछे हट जाते हैं वो लोग, कोई दिक्कत नहीं है, हट जाइए। लेकिन अगर धांधली हुआ कहीं और उन छात्रों को सपोर्ट नहीं मिला तो उनके साथ गलत होगा। अब भाई 10 लाख छात्र अगर फॉर्म भर रहे हैं और वैकेंसी 8000 है, तो जाहिर सी बात है ना कि 10 लाख लोगों तो होगा नहीं, यहाँ पे सभी का तो होगा नहीं, सिर्फ 8415 का ही होगा। जिनका नहीं होगा या तो कुछ अपने कारण से छटेंगे, कुछ धांधली के कारण छटेंगे। और ये धांधली कैसी होगी, ऐसा कट ऑफ को लेकर खेल खेला जाएगा, क्योंकि पिछली बार भी बिहार दरोगा में ऐसा खेल हुआ है जिसको कि क्लियर करते करते बीपीएसएससी जो है थक गई और लास्ट में फाइनल वही कट ऑफ छोड़ दिया गया है। आप लोग के सामने सब कुछ हम लोगों ने क्लियर किया है। अब यहाँ पे इसके ऊपर आपको विचार करने की जरूरत नहीं है जब तक कि आपका रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन जब आएगा तो इसके ऊपर खेल होगा, ये इसके ऊपर खेल होगा, इसके ऊपर धांधली के आरोप लगेंगे, फिर केस जाएगा, बहुत सारे छात्र उठकर हाईकोर्ट में जाके केस करेंगे, वो सब चलता रहेगा। बिहार की बहाली की प्रक्रियाएं क्या इसी तरह चलती रहेगी? क्या हमें पारदर्शिता नहीं मिलेगी? सरकार से मेरा ये चौथा सवाल था। क्या हमें अपने कॉपीज़ के कार्बन कॉपी नहीं दिए जाएंगे? क्या हमें आंसर कीज नहीं दिए जाएंगे ताकि हम लोग को हम लोगों को आरटीआई करके अपने आंसर्स की वगैरह या कॉपी का हम लोग को जरूरत ना पड़े? इसलिए ये पारदर्शिता यहाँ पे बरतिए। डीआरडीओ जैसा एग्जाम लीजिए, एकदम सिंपल एंड क्लियर, वो लोग एग्जाम लेते हैं, कार्बन कॉपी दे देते हैं, आप घर जाइए मिलाइए, एकदम साफ सुथरा काम होता है, जितना आपने करके आया है वो आपको रिजल्ट में शो हो रहा है। उस तरह से हम लोग को चाहिए, ये हमारा रिक्वेस्ट है सरकार से। और रहा चौथा, खैर बात यहाँ पे फिर से आते हैं बिहार सिपाहियों के ऊपर, जो कि बहाली की प्रक्रियाएं चल रही हैं। अब आपको क्या करना है मित्रों, तो आपको उठना है 8 अक्टूबर को।
आठ अक्टूबर को बहुत सारे यूट्यूब पे भी ये चीज़ें अपडेट की जा रही हैं, है ना, और उनके साथ हम भी खड़े हैं और वो भी हमारे साथ खड़े रहेंगे, ये आशा करते हैं। और आप लोग जो छात्र हैं या फिर उनके जो अभिजन हैं, यानी कि जितने भी माता-पिता हैं उनके, उन सभी को मैं बोलना चाहूँगा कि 8 अक्टूबर को सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक एक काम करना आपको, लगातार यही ट्वीट करना है आपको, Bihar Police Result दो, Bihar Police Result दो, हैशटैग लगा लीजिएगा, hashtag Bihar underscore police underscore result underscore दो। ये जो है आपका ट्वीट जो है इतना ट्रेंडिंग में आना चाहिए, क्योंकि देखिए बिहार के छात्र ही आरआरबी और एसएससी के एग्जाम को लेकर भी ट्रेंड में ले आए हैं, तो क्या इस एग्जाम को लेकर ट्रेंड में नहीं ला सकते आप लोग? अब सोचिए जब बिहार का एग्जाम ट्रेंड में आने लग जाएगा तो ये एग्जाम कितना हुआ बन जाएगा सरकार के लिए कि इसको रिजल्ट इसको देना ही पड़ेगा एनी how. तो आप लोग अगर चाहते हैं कि ये प्रयास हमारा सफल रहे तो आप लोगों को सपोर्ट करना होगा। प्लीज़ 8 अक्टूबर 2021 को उठकर आइए और ट्वीट कीजिए। आप लोग Twitter पे जाकर कैसे ट्वीट करना है ये मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे Twitter नहीं चलाने आता है किसी को, तो सिंपल आप प्ले स्टोर पर जाइए, Twitter डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे अपना एक अकाउंट बनाइए। अकाउंट बनाने के बाद वहाँ पे आपको सिर्फ ये 8 अक्टूबर से लेकर सुबह के 10 बजे से शाम के 5 बजे तक सिर्फ ट्वीट करना है। 4 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे का गैप ले लेकर आपको दिन भर में ट्वीट कर देना है। 2-2 घंटे का भी गैप पे करेंगे तो चलेगा, ठीक है। अब आपको एक होकर यहाँ पर लड़ना पड़ेगा, ट्वीट तो करना पड़ेगा। ये मैंने अपनी तरफ से एक ट्वीट कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा अकाउंट है जितेंद्र कुमार का, और यहाँ पर दोस्तों मैंने यहाँ पे जो ट्वीट किया है इसमें, इसमें मैंने टैग किया है किसको किसको, मैं आपको दिखला देना चाहता हूँ। और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे जाके रीट्वीट करिए। यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में भी वहाँ पे जाके हैशटैग चलाइए ये वाला, और अभी से भी नहीं तो एटलीस्ट 8 अक्टूबर को आपको ये काम करना पड़ेगा। ये Bihar Police कांस्टेबल 5 2020 की वैकेंसी का रिजल्ट मांगा जा रहा है। बाकी सभी सी एस बी सी की तरफ से जितना भी एग्जाम है उसका भी रिजल्ट दीजिए भाई, उसका ज्वाइनिंग कराइए, जिसका फिजिकल होना है फिजिकल कराइए। और ये आपको लिखना है hashtag Bihar underscore police underscore result underscore दो सी एस बी सी को भी हैशटैग में डाल दीजिएगा यहाँ पे, और टैग कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे नीतीश कुमार को, तेजस्वी यादव को, जो कि नेता प्रतिपक्ष हैं, क्योंकि देखिए नेता प्रतिपक्ष का बहुत बड़ा रोल रहता है यहाँ पे। आप सभी को मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि नेता प्रतिपक्ष अगर हमारे साथ खड़े रहेंगे तो ही कुछ काम बनेगा, क्योंकि इनकी सरकार ऐसी नहीं है, है ना, जो प्रतिपक्ष में बैठे हुए हैं कि कमज़ोर हैं। ये एक बहुत ही मजबूत, बहुत ही मजबूत यहाँ पे आ, यहाँ पे बहुत ही मजबूत एक विपक्ष है हमारा, जो कि जो कि आपको सपोर्ट करेगा तो आपका काम बनेगा। तो इनसे भी रिक्वेस्ट है, इसलिए इनको भी हमने टैग किया है। उसके अलावा बिहार एजुकेशन सिस्टम को यहाँ पे टैग किया हमने, राहुल गांधी को टैग किया है, चूँकि ये भी हमारे जो है बिहार में अलायंस में है भाई आरजेडी के, क्योंकि आरजेडी जो है प्रतिपक्ष हमारे विपक्ष का पार्टी है, तो इनको भी टैग कीजिएगा। बाकी जितने भी न्यूज़ के जरिए, जितने भी न्यूज़पेपर के जरिए आपको ये सारे न्यूज़ मिलते हैं, जैसे कि लाइव हिंदुस्तान हो गया, दैनिक भास्कर हो गया, जागरण न्यूज़ हो गया, बीजेपी फॉर बिहार, ये दोस्तों बिहार का जो बीजेपी का पार्टी है उनको भी आप लोग टैग करें। और पटना में जितने भी बड़े टीचर हैं, देखिए मैं आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने जब एसएससी रेलवे जैसे एग्ज़ाम को ट्रेंड कराकर उनके एग्ज़ाम डेट वगैरह सब कुछ आगे लेकर आगे हैं, तो बिहार के लिए भी एक बार आप ज़रूर खड़े होंगे। तो मैंने यहाँ पे टैग किया है सर को, ठीक है, सर देखेंगे अगर तो ज़रूर यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। और दोस्तों यहाँ पे एबीपी लाइव न्यूज़, बिहार तक चैनल, जी न्यूज़, इन सबको मैंने टैग किया है और यहाँ पे आप लोगों को भी टैग करना होगा। जैसे आप यहाँ पे जाएंगे इस पेज पे आपको दिखेगा, वहाँ पर रीट्वीट कीजिए या फिर नीचे कमेंट सेक्शन में ये जो आप देख रहे हैं ट्वीट, इस ट्वीट को लिखिए आप लोग बार बार, ताकि ये चीज़ें ट्रेंड में आ सके। और ये सेम चीज़ें कॉपी करके ही डालिए तो बेटर होगा। अगर चीज़ें बदल गई तो शायद जो है यहाँ पर हो सकता है कि ट्रेंड ना कर पाए, इसलिए सेम चीज़ें आप कॉपी करके ही आप ट्वीट करते रहिए। तो ये छोटा सा प्रयास है हमारी तरफ से दोस्तों, जो कि इस वीडियो के माध्यम से हमने आप तक पहुंचाने का प्रयास किया है और आप लोगों के साथ खड़े हैं और कल भी खड़े थे, आज भी खड़े हैं और आगे भी खड़े रहेंगे, आपके रिजल्ट आने तक खड़े रहेंगे, आपका नौकरी होने तक आपके साथ खड़े रहेंगे। ऑल द बेस्ट. चलिए शेयर कीजिएगा वीडियो को। धन्यवाद।